क्लास बेरी गुल इवनिंग तो आल फ्यू पिछली लेक्चर में हमने क्वेश्टन बैंक शुरू किया था बेटा एक्टम्स एंड मॉलिक्यून स्ट्राप्टर का हमने सब्सक्राइब करते हैं सबसे पहले क्वेश्टन के साथ कहते हैं मास ऑफ वन आटम ऑक्सिजन का आप कैसे निकालोगे तो इसका फॉर्मला होता है ग्राम एक्टमिक मास अपॉल आवोगाड्रोज नमबर कोई बच्चा मुझे बता सकता है कि ऑक्सिजन का मास कितना होता है पिटर अगर आंसर है जी एम में बेटा कितना आएगा 16 तो एक ही ऑप्शन आती है वह क्या हो ग एक क्या होता है कि एंत को रिच ऑम देफार फॉलम इंस माक्सिमम्म नमब और मॉली कुल्स तो विबाटा 21st क्वेस्टन के लिए आप ऐसा कि जी आप इन सब के लिए नमबर और उर मोल्स निकाल लेजिए कैसे मॉल्स का फॉर्मला क्या होता है गिवन मास अपॉन ग्राम म number of molecules का formula क्या होता है मोल्स इंटु एने जिसके मोल्स जादा होंगे उसके number of molecules भी जादा होंगे क्योंकि आवोगाड्रोस नमबर की वैल्यू तो बेटा क्या होती है constant सर क्या मतलब अब देखो बेटा 2 इंटु 10 और 3 इंटु 10 बेटा इस में से नमबर बड़ा कौन सा होगा तो बेटा आंसर इस 3 इंटु 10 क्योंकि यह वाला नमबर तो दोनों में सेम ही है तो मैंने इन में पता लगाया कि बड़ा कौन सा है तो बेटा हम मोज निकाल लेते हैं अब पहला पार्ट है वन ग्रैम ऑफ कार्बन डायक्साइड तो इसका मोज कितना वाज़ेगा वन अपॉन इसका मास्क्राइब करते हैं वन ग्रैम ऑफ नाइट्रोजन गैस क हम बात करते हैं हाइड्रोजन की तो यह कितना आजाएगा वन अपॉन सिक्स्टी तो कोई बच्चा मुझे बता सकता है इन चारों में से सबसे बड़ी वैल्यू कौन सी आएगी बिटा हाइड्रोजन की तो ऑप्शन इस सी कहते हैं 3.42 ग्रैम्स सूक्रोज को 18 ग्रैम्स ऑफ पानी में हमने डिजॉल्व कर दिया दा नंबर ऑफ ऑक्सिजन आटम्स इन ड़ सलिव्शन बेटा कितने हो जाएंगे तो बेटा हम बात करते हैं इसके अंदर इंडिविज्वल मॉलेक्यूल्स की पेटा पहले आटम्स पता लगाएंगे किस-किस के अंदर है अब देखो पेटा ध्यान से सूक्रोज का पेटा फॉर्मुला क्या होता है सी ट्वेल एच ट्वेंटेटू ओ इलेबन सब्सक्राइब है तो बेटा अगर मैं सूक्रोज के बेटा क्या निकाल देता हूं इसके अंदर किसके ओक्सिजन के तो बेटा कैसे निकाल दोगा कितने मॉलेक्यूल होंगे बेटा सूक्रोज के यह देखो बेटा मास कितना है सूक्रोज का 3.42 डिवाइड़ बाइ इसका मॉलेक्यूला मास होता है 342 इंटू आवोगैड्रोस नंबर और इससे मैं बेटा किसको मुल्टिप्लाइ कर राजया होगा इलेवन को क्योंकि बेटा इससे मेरे पास क्या आ जाएगा सूक्रोज APPLAUSE बेटा, इससे मेरे पास क्या आ आपशिया? नवबर ओखो ऐटानL, किस में है? सूक्रोज में. ऐसे ही मेरे पास water भी है, मैं water में निकाल दोगा बेटा कितने आटम्स ऑक्सिजन के बन इंटु मास कितना है एटीन डिवाइड़ बाइटीन इंटु आवोगाटोस नमबर तो बिटा ऑक्सिजन आटम्स यहां पर कितने हो गए एने और इसमें हमारे पास कितने हो जाएंगे वन पॉइंट इलेवन बन्जा पॉइंट वन तो यह हो जाएगा वन पॉइंट वन एने तो हम इन दोनों नमबर्स को बेटा क्या कर देंगे तो अगर आप इसको देखो तो यह आगया एलेवन पॉइंट वन एने और यह आगया बेटा वन तो वन पॉइंट वन एंड वन तो टू पॉइंट वन एने हो जाएगा 3.4 a option so option a um option a आजाए का बिटा, आपको पाइपाँ साथ, 23, how many number of oxygen atoms आपको अभी वर्शन नमर 22nd कराएप लेट मीट इसा करते हैं पहले सूख्रोस और वाटर के आपको निखालते हैं आपको अभी वर्शन नमर 22nd कराएप लेट मीट फिनिश ओफ 23rd and 24th आपको अभी उसके उल्टा काया है निटी आपको अध्यूच आपको आपको पार्मुला वक्षिमत फोस्पेट फैंड ये ठीक रिटा, विकि रिख भी जाएपको इस फिनिशित निटी करें निथा आपको और फॉस्पेट मिलेट येचिती और ये ठीक है विपाट है इसे ह सब गलत है तो ऑप्शन कितना हो गया और अब हम बात करते हैं बेटा क्वेश्चन नमबर ट्वेंटी सेकंड की मैं आपके साथ बेटा एक वाइट स्क्रीन शेयर कर रहा हूं मोल्स ऑफ ऑक्सेचन मोल्स ऑफ सूक्रोस तो बेटा सूक्रोस के मोल्स कैसे हो जाएंगे मास अपॉन ग्रैम मॉलेक्ल मास तो यह आगे बेटा 342 अपॉन 3.42 तो यह आगे बेटा 0.01 ठीक है और उसके बार इसके अंदर हम निकालते हैं बेटा इसके मोल्स ऑफ ऑक्सिजिन एक्टम तो बेटा बू कितने हो जाएंगे 11 इन्टू मोल्स ऑफ सूक्रोस तो बेटा यह कितना आजाएगा 1.1 एक तो अगर आप उसको मल्किप्लाइ करोगे ठीक है अब आपके पास क्या है 18 ग्रैम्स ऑफ वाटर तो बेटा आप पहले निक प्रेंडेंगे मास upon ग्रैम मोल्किल मास बेटा यह कितना आगए 18 अपउन अगिआ वान यह कितना आ गया यहीं बेटा आप निकाला लोगे इसके अंदर मौल्स ऑफ औक्सिजिन भर 訂द यह इसके जना आप बैटा अब आप निकालोगे नमबर ऑफ Blog तो आपके पास क्या आजाएगा टोटल उक्सीजईन एटमस कितना जाएगा, 1.1न bus 1 एवे तोन सकते स्कूर्ण सब्सक्राइब हो गया, 1.1 प्लस मन तो यह कितना आजाएगा, ऐने इसको मुल्किप्लाय करते हो कि तो Kitchen आजाएगा, तो यह आंसर जो है बेटा वह 12 point something आना चाहिए और मेरे इसाब से वहां पर option में गलत दे रखा है हाला कि आप ऐसा करो इस question को cut कर दो यह question आपके syllabus में नहीं आएगा तो answer किसका बेटा कितना होना चाहिए मतलब 2.1 इंटु 6.022 इंटु ट्वेल ट्वावर 22 आंसर में ट्वेल पॉइंट सम्थिंग सम्थिंग आना चाहिए options में आंसर जो है वो साहीं नहीं दे रखा है क्योंकि उन्होंने oxygen atoms के बारे में पूछा है ओके सर्व यह करेक्ट option है आप बेटा कॉपी कर सकते हैं और एंट कि रहां असर्शन और रीजिंग पर चले जाएगे तो बेटा लेट इस मूव तो नेक्स्ट टॉपिक यह असर्शन और रीजिंग तो बेटा यह क्या कहते हैं इनको जरा हम देखते हैं बेटा जर्थ सकते हैं अगयर 12 ग्रामस आप कार्थमें 20 ग्रामस रफी करता है 25 ग्रामस प्र्यक्त और लेक्ट अप्रणव फॉप उस् póst पी फॉइ पॉजर्शन ग्रामस तो के तो बेता स्व एस G फॉजर्शन ग्रामस प्रामस का आ ग्र्णें यह सच है, hydrogen and oxygen can combine in any ratio to form water, यह false है, यह हो गया option A and यह हो गया option C, 3 grams of hydrogen requires 24 grams of oxygen to form water, यह true है, hydrogen combines with oxygen in ratio of 1 is to 8, यह true and correct explanation, यह हो गया बटा A, all matter is made up of atom, true, atoms are building blocks of all matter, true and correct explanation A, atomic symbol of carbon is C, true, carbon exists as monoatomic element in nature, यह बहुत सारे carbon के atoms combine करके उसको solid बनाते हैं, यह हो गया option C, nitrogen is a monoatomic element, यह गलत है, nitrogen consists of only one type of element, यह भी गलत है, यह option कुण सी होती है, E, sulfur is a polyatomic element, यह true है, यह उसका formula क्या होता है, S8, sulfur molecule consists of 8 atoms of sulfur, true and correct explanation, A, ions are negatively charged chemical species, यह false and they can be negative and positive, positively charged chemical species are called cations, यह true है, यह option क्या होगे, D, chemical formula of ammonia is NH3, true, ammonia is made up of nitrogen and hydrogen atom, true, यह option क्या होगे, P, chemical formula ammonia का is ALO2, यह false है, aluminium combines with two oxygen atoms to form aluminium oxide, यह भी false है, यह option क्या होगे, E, next, देखते हैं, बिटा, we have done 10 assertion reasoning, बात करते हैं, बिटा, 11th part की, the molecular mass carbon dioxide का 44 यह आता है, यह सही है, molecular mass is the sum of atomic masses of all the atoms in a molecule, बिटा, यह भी सही है, और यह हो गया, बिटा, option B, one mole of oxygen and nitrogen has the same number of atoms, बिटा, यह बिलकुल सही है, oxygen and nitrogen बोथ हाr diatomic elements, यह भी बिलकुल सही है, पर उसका reason नहीं है, 10 gram sulfur का can combine with 10 gram oxygen to produce 30 grams of sulfur dioxide, बिटा, यह गलत है, oxygen and sulfur combined in the ratio 1 is to 2 by mass to form sulfur dioxide, बिटा, यह true है, जड़ा चेक करके देख लेते हैं, SO2, sulfur and oxygen, बिटा यह हो गया, 1 into 32, यह हो गे बिटा 2 into 16, तो बिटा answer आगया बिटा, false, कुकि बिटा, रीचियो कितना आहे, 1 is to 1, very good, वेले गोडैक्टों, बिलकूल्ड sum of masses of reactants and products remain unchanged this is law of constant law of conservation of mass a group of atoms carrying a fixed charge on them the formula unit mass of calcium phosphate to be the team calcium to be the three into 40 plus two common are phosphorous to be one into 31 plus oxygen to be the four into 16 120 plus two into 60 for 64 plus 31 to be the key to 95 to 120 plus 190 to be the key to the three hundred and ten the formula of sodium carbonate beta kya hoata na2 co3 and that of aluminum self ammonium sulfate NH4 hold twice SO4 which ancient Indian philosopher suggested that all matter is composed of very tiny particles his name was maharishi kanad maharishi kanad and what name was given by him to these particles parmanu parmanu name any two laws of chemical combination law of conservation of mass and and what he says to be the law of conservation of industrial surfaceindung is the law of constant constant and definite and definite proportion कोपी कर सकते हैं नेक्स्ट बिटा देखते हैं आगे क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं अगर 100 ग्राम्स ऑफ प्योर वाटर टेकन फॉम डिफरेंट सोर्सेज दीकम्पोस्ट बाइपासिक करेंट 11 ग्राम्स हाइट्रोजन 89 ग्राम्स ऑक्सिजन आप अविज अप्टेंट विच चैमिकल लॉइस इलुस्टेटेट बाइप इस स्टेटमेंट अलोग ऑंस्टेंट प्रपोर्शन क्याता है इस 100 grams of calcium carbonate weather in form of marble chalk are decomposed completely 56 grams of calcium oxide and 44 grams of carbon dioxide are obtained विच लॉफ चैनिकल कॉंबिनेशन इस लॉफ कंजर्वेशन ऑफ मास क्योंकि बटा एक्वेशन मलगी नौ क्याता है स्टेट लॉफ कंजर्वेशन ऑफ मास गिवन एक्जांपल तो इलॉस्टेट लॉफ फॉफ वॉफ रवन एक्वान इलस्टे आपको बटाएन जोस में मिल जाएंगे आंसर से लेंट इस वह था नाउ लिवाइसर कि अन्टोनियो लिवाइसर ने लॉडिया था बिटा बुटाइब अबिटा न्योड आपको बिटा नोग पिल जाएंगे matter contains small particles called atoms, atoms cannot be divided, all matter, all same form of matter contains same types of particles, the atom cannot be further broken down, a chemical compound consists of same elements combined together in a fixed mass ratio, which postulate of Dalton atomic theory is a result of law of conservation of mass by Levoiser, whether atoms can neither be created nor can be destroyed. Which part of Dalton atomic theory came from the law of constant proportion? in a compound different elements combine in a fixed mass ratio okay then better 11th question Dalton atomic theory says atoms are indivisible. Is this statement still valid? and answer is no. Give reason, because atom can be broken into electrons, protons and neutrons so you can copy these answers we can copy we can discuss discuss question number 12 12th किया केटा है एक चाहिता है मैनेजियum and oxygen combined in the ratio of 3 to 2 by mass to form magnesium oxide what mass of oxygen gas would be required to react completely with 24 grams of magnesium 36 gram agar 3 grams of mg needs oxygen कितना टू ग्राम्स देर्फोर 24 ग्राम्स ऑक्सिजन को बिटा कितना चाहिए और टू अपॉन ट्री इन्टू ट्वेंटीफूर यहां पर 16 ग्राम्स आ रहे हैं गलते से और ऑक्सिजन को मैंगेशन बना दिए आंसर 12 जो है कितना आने 16 ग्राम्स तीक है देन बेटा हम Qaustun No. 13 की बात करते हैं 5 G्राम्स ऑफ कल्चियम इस बॉन्टिं टू ग्राम्स ऑख शिजन टू ग्राम्स ऑफ कल्चियम ऑख साइड वाट मास्स ऑफ कल्चियम ऑख साइडिन 5 ग्राम्स ऑख साइड बन्विट 20 ग्र Grams of Calcium Oxide will be formed, क्यों हो भई, due to Law of Constant Proportion, Oxygen तो वो एक्सेस में है, इसलिए उसका कोई फाइदा ही नहीं है, क्यों, Q14, इन वाट, इन वाट, इन वाट, इन आपनो मीटर जिसको हम क्या लिखते हैं, Nm, write the relation between nanometer and meter, 1 nanometer is equal to 10 to the power minus 9 meter, 16th answer, why is it not possible to see an atom even with the most powerful microscope because it is extremely very small and moving very extremely small because it is very small then 18th question give two symbols which have been derived from English names of the elements those symbols which have been derived from English names of the elements. Aluminium symbol AL, boron symbol B. Give two elements derived from Latin names. Natrium, iron, sodium, Na and ferrum, iron symbol is Fe. Then beta, next question, 13th, define atomic mass unit. It is 1 12th the mass of C 12th atom. What is its symbol? Its symbol is you. What is the full form of IU pack? IU pack ki full form kya hai? international international union of pure and applied chemistry. Let's move ahead and start with question number 21. Now what does the question says? Keta, what is the difference between molecule of an element? Kya hota beta? Jab atoms of same element combine kya hota beta? And what is the molecule of a compound? atoms of different elements combine kate hai? And what is the molecule of a compound? Atoms of different elements combine kate hai? CO2, water, यह बिटा, एक्जामपल होता है. 22nd, कहता है, what is atomicity? तो बिटा, क्या होता है? Number of atoms combining to form a molecule, इसे कहते है, बिटा, atomicity. Give two examples. बिटा, O2 की atomicity कितनी होगे 2 और Ozone की atomicity कितनी होगे 3 बिटा, what is the atomicity of oxygen? बिटा, it is 2. Ozone बिटा, it is 3. Neon बिटा, it is 1. Sulfur बिटा, it is 8. Phosphorus बिटा, it is 4. Sodium बिटा, it is 1. बिटा, write the formula of the compounds and also name the elements present. Water का formula क्या होता है, बिटा? Hydrogen, H2O. ammonia का formula क्या होता है, NS3. methane का formula क्या होता है, CH4. sulfur dioxide का formula क्या होता है, SO2. ethanol का formula क्या होता है, C2H5OH. बिटा, इनके अंदर बिटा, कौन-कौन से elements है, आप वो भी देख सकते हैं. water में hydrogen है, oxygen है. ammonia में nitrogen है, hydrogen है. methane में carbon है, hydrogen है. sulfur dioxide में sulfur है, oxygen है. ethanol में carbon है, hydrogen है. oxygen है, और oxygen है, देन बेटा, question number 25th, what is the difference between 2N, बेटा, 2N का मतब क्या होता है, 2 individual atoms of nitrogen, और बेटा, N2 का मतब क्या होता है, two atoms combined to form molecule. तो दो atoms आपस में combine करके, बेटा, क्या बना रहे है, molecule बना रहे है. 26th कहते है, define molecular mass of a substance. तो बेटा, क्या होता है? It is the mass of all atoms of elements. ठीक है, चाहे वो सेम हो, चाहे वो डिफरेंट हो. present in a molecule. उसे कहते हैं, बेटा, molecular mass. Next, बेटा, वो कहते है, कि calculate the molecular mass of the following. glucose का molecular mass, बेटा, कितना आता है? वो आता है, 180 U. Calcium carbonate का आप calculate करोगे, बेटा, कितना आएगा? 100 U. chlorine का, बेटा, कितना आएगा? 71 U. nitrogen का, बेटा, कितना आएगा? 17 U. carbon dioxide का, बेटा, 44 U. Methanol, बेटा, 12 U, 32 U. And ethanol, ये कितना हो जाएगा, बेटा? 24, 6, 46 U. अगर अगर आपको लगता है, कि बेटा, किसी का molecular mass निकाल के आपको बताना है, तो आप मुझे बता सकते हैं, मैं फिर आपको उसका molecular mass निकाल के बता हूँआ. 28, what do we call those particles which have more or less electrons than the normal atom? जिसके पास electrons more होते हैं, उनको हम कहते हैं एनाइन्स, जिनके पास electrons less होते हैं, उनको हम क्या कहते हैं, केटाइन्स. जिसके बता, what do we call those particles which are more electron than atoms? तो बिटा, more electrons में एनाइन्स, less electron, उसमें बिटा, हम क्या कहते हैं, केटाइन्स कहते हैं, तो आप answers कॉपी कर सकते हैं. Next, बिटा, question जो है, वो discuss करते हैं, from question number 31. क्याते हैं, define formula mass of a compound. तो बिटा, एक क्या होता है? It is total mass of all atoms present in a given formula of a compound. क्याते है, calculate the formula unit mass of the following. तो बिटा, उन्होंने सबसे पहले, बिटा, किसका पुछा है, sodium oxide था. तो बिटा, 2 into 23 plus 1 into 16, बिटा, oxygen का, तो ये कितना आ गया? 46 plus 16. तो बिटा, ये आ गया 12, ये आ गया बिटा, 62E. Then, दूसरा जो है, बिटा, वो है, aluminium oxide, Al2O3. तो बिटा, 2 into 27 plus 3 into 16. आप इसको multiply करेंगे, ये आ जाएगा, बिटा, 102U. Then, बिटा, C part, बिटा, हमारे पास आ रहे है, Na2CO3.10H2O. अब इसको कैसे निकालते हैं, बिटा, 2 into 23 plus 1 into 12 plus 3 into 16. ठीक है? Plus, बिटा, ये dot का मतलब है, Plus. अब ये हो गया 10 into पानी का मास्क, बिटा, कितना होता है? 80. तो ये आ गया 46 plus 12 plus 48 plus कितना आ गया, बिटा, 180. तो अगर आप इसको add करते हैं, 6, 10, 16. ये आ गया, बिटा, 180. और ये आ गया 1, 6, 10. तो बिटा, ये आ जाएगा, 286. ये लिवा क्राफ्स चेक कर लेते हैं, बिटा, 46 plus 12. कितना आ गया? 58. 58 plus 48. 16 and 10, 106. हाँ, ठीक है, बिटा. तो हमने सब के फर्मुले के मास्स जो है, वो निखाल दी लिए हैं. देखते हैं, बिटा, 31st question. कहते है, what is a group of these many particles is known as? इसको हम कहते हैं, आवो गैट्रोस नमबर, जिसको बिटा, हम क्या कहते हैं? मोल. कहते है, what name is given to the amount of substance containing these many particles, atoms and molecules of a substance? तो बिटा, इसका अंसर क्या हो गया, बिटा? मोल. बिटा, इसका थाज़ मोल. Okay. What is the numerical value of Avogadro's number? बिटा, 6.022 into 10 to the power 23. Then, कहते बिटा, ऑंसर the following. How many atoms are present in one gram atomic mass of a substance? बिटा, Avogadro's number. How many atoms are present in one gram molecular mass of a substance? आवोगाड्रोस नमबर क्योंकि 1 ग्राम और 1 ग्राम मॉलेक्यूल ये 1 मोल के बरापर होता है पेटा डिफाइन मोल इट इस अ ग्रूप अफ 6.022 इंटो 10 तो दी पावर 23 पार्टिकल्स ठीके देन 35th question पेटा क्या कहते है what are polyatomic ions ions having two or more different atoms are called polyatomic ions give example ammonium carbonate ये होगे बेटा polyatomic ions आप को पी कह सके नेक्स पेटा question देखते है question number 36 कियते है कियते है कियते है why was oxygen replaced by carbon 12 as a reference for measuring atomic masses तो पहले पेटा कोन हुआ करता था oxygen as a reference element पर बाद में कोन आगया पेटा carbon क्यों भई because in most of the compounds the presence of carbon was observed and existed more in nature oxygen से ज्यादा existence जो है पेटा किसे element की होती है carbon की इसलिए उसको replace कर दिया 37 करता है find the percentage of oxygen in chalk pieces पेटा chalk का formula होता है CAO 3 आप पेटा इसका molecular mass निकाल लूँ 1 into 40 1 into 12 3 into 60 ये पेटा कितना आजाएगा 100 अगर आपको oxygen की percentage निकाल ली है तो पेटा mass of oxygen upon total mass into 100 तो oxygen का mass कितना है पेटा 3 into 60 divided by total mass कितना है पेटा 100 into 100 तो पेटा ये कितना आजाएगा 48 परसेंट कितना calculate the ratio of number of atoms present in carbon dioxide तो पेटा 38 का अगर आपको answer करना है ये तो 37 हो गया 38 के अंदर carbon dioxide के अंदर ratio number of atoms का कितना है पेटा 1 to 2 ratio of number of atoms पेटा कितना आगया 1 to 2 फिर पेटा हम बात करते है 39 की what will be the formula of the compound form if element A is tetravalent and element B is divalent अगर A tetravalent है और अगर B पेटा divalent है criss-cross ये रहें तो पेटा criss-cross method से ये क्या आजाएगा A2 B4 और पेटा ये cancel हो गया तो ये क्या आगया A B2 then it says write the molecular formula of the following compounds copper 2-bromide Cu Br2 aluminum nitrate Al NO3 O calcium phosphate Ca3 PO4 whole twice iron sulfide Fe2 S3 mokri chloride Hg Cl2 magnesium acetate हाला कि ये नहीं आएगा कहते है write the molecular formula of all the compounds that can be formed by the combination of this आप बेटा criss-cross method से बेटा इसको solve कर सकते है फिर वो कहते है write the cations or anion present in it बेटा इसमें cations क्या है CH3 COO minus anion हो गया Na positive cation हो गया NaCl में Na positive है Cl negative है इसके अंदर कोई भी नहीं है इसके अंदर NH4 positive cation है और NO3 minus बेटा क्या हो गया NION हो गया कर लो को बेटा let us see के बीच में क्या बनेगा गलत है बेटा 14 इस्टो 3 आजाता है इस्टो 3 तो बेटा अगर आप इसका रेशियो निकालेंगे तो aluminium is 27 upon 3 into 19 आप बेटा सॉल्व करते हैंगे 3 से cancel हो गया तो रेशियो इस 9 upon 19 magnesium sulfide formula is MGS बेटा यह आजाएगा 24 इस तू 32 तो बेटा सिंपल रेशियो आजाएगा बेटा 3 is 24 के ते नंबर ओफ आटब्स प्रेसेट इच स्पीशीज इसमें बेटा चार है इसमें बेटा पांच है इसमें बेटा कितने होगे 7 इसमें कितने होगे बेटा 2 इसमें इसमें और पांच पैजिसन के पांच है और पांच है आए इटा इकला शोलिबिली इसमेंने में मेरापी बेटा कियों आ Madam सब्सक्शं के नाज पांच है सब्सक्राव सिंदास इसमें आजरा और अजर्फकम्त है एक्जाम्पल ऑफ सॉल्ट कुण सा एने सिय तो बिटा टेंप्रेचर इंक्रीज़ इस इस एक्राइब लेटी बिटा क्या कर जाती है इंक्रीजेश नॉट ओली सॉल्ट बिटा अगर आप शुगर भी लेते हैं तो भी बिटा सेम होता है कि तक लासिफाइब एच आप देम ऑन दे बेसे जोब अपने सिट बिटा इस डाय अटोमिक ट्राय अटोमिक ट्राय अटोम कि च पुलिय कॉत्ट बीयू ऑनो सुगर इसे हैं तो इस क्स्वाइब इस हैं रसम मौन की जमारदा मिरद की बाहर भीन को आपट सक्लिय। फजह त esos एंग हैं तो देक्री हैं देक्त कीति त ए empez ङ Гबहरा इसे तेस्टिंग हम इसको कैसे आइटेंटिफाय करेंगे विदाउट टेस्टिंग बिटा एड़ कॉंक H2SO4 इस शुगर इट विल गेट चार्ड चार्ड मीन्स बिटा ब्लैक कलर की हो जाएगी और अगर नहीं हुआ देन विटा इस शॉट कर लो बिटा कॉपी तो बिटा नव बिटार नॉबज़टन नुमर फिफ्टी कटा है वूट यह वटार्वट फिफ्टी वंकटा है वटार फिटी वंकित फांट रेशियो और मासस पांश भ कम इली मैंट सिंधत फॉल इस अथा इस जैसे चलेशियम हो गिया carbon हो गया oxygen हो गया तो इसमें कितना है 40 कितना है 12 कितना हो गया 48 सब को हम किस से divide कर देंगे 4 से तो यह कितना आ जाएगा 10 is to 3 is to 12 तो यह ratio हो गया calcium carbonate के देन बेटा ethanol इसको हम क्या करेंगे बेटा C2H6O तो बेटा यह कितना आ जाएगा 24 is to 6 is to 16 तो बेटा यह सब किस से divide हो जाते हैं 2 से तो बेटा यह आ जाएगा 12 is to 3 is to 8 यह बेटा mass ratio हो गया magnesium chloride तो बेटा यह क्या आ जाएगा 24 is to 71 तो बेटा इस से जादा यह simple नहीं हो सकता NH3 nitrogen and hydrogen 14 is to 3 इस से जादा यह simple नहीं हो सकता H2SO4 H sulfur oxygen 2 32 and 64 बेटा 2 से divide करतेंगे 1 is to 16 is to 32 यह बेटा यह के लिए हो गया calcium hydroxide calcium oxygen hydrogen 14 32 and 2 तो बेटा 2 से divide करतेंगे 20 is to 16 is to 1 यह बेटा mass ratio हो गया केते बेटा बेटा? What are ionic compounds? ionic compounds are made of cations and anions एक्जाम्पल NaCl Potassium Oxide क्या तो Molecular Compounds क्या होते हैं Molecular Compounds Are Made of Atoms Of Different Elements इसमें Example क्या हो जाएगा CO2 CO Water Etc Then बेटा Next question कहते है What is the SI unit prefix For each of the following multiples And sub multiples of the unit तो बेटा ये 10 to the power 3 आगा बेटा Prefix बताना है तो बेटा ये किलो आजाएगा 10 to the power 1 10 to the power 2 ये डेसी आजाएगा ये सेंटी आजाएगा ये माइक्रो आजाएगा ये नैनो आजाएगा ये पीक हो आजाएगा बट ये question बेटा ऐसे आते नहीं है And last question कहते है Write the formula and calculate the molecular mass वो आप निकाल लेंगे Caustic Potash उसका formula अटर बेटा KOH Baking Powder formula अटर बेटा NAHCO3 Limestone CACO3 Caustic Soda NaOH Ethanol C2H5OH and बेटा F Common salt that is NACO तो बेटा यहाँ पर हमारी इस chapter की assignment theory wise बेटा खतम हो जाती है अगले lecture में हम इसके numericals का discussion करेंगे प्टे स्छिट करेंगे झार